नमस्कार एटो जेट डिशश उशा गुर्जानी में आप सब का स्वागत है आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रहे हूं सूखे मटर की सबजी अब देखिए कभी-कभी ऐसा होता है कि ताजे मटर नहीं होते हैं खेर बात यह है कि अभी सर्दिया आ गई है फिर खिचड़ी के साथ उसके लिए यहाँ पर मैंने सूखे मटर विगो के रख दिये थे रात पर कुछ इस तरह से हो गया है अब यहाँ पर मिक्सर जार में मैंने डाल दिया है एक प्यास कटा हुआ एक हरी मिर्ची और एक टमाटर और थोड़ी सी इमली डाल देंगे एक साथ ही जाता है यहाँ पर दो कच्छे आलो को मैंने छील कर मीडियम साइज के टुकडों में काट लिया वह भी डाल दिया है और जैसे कि मैं आपको का एक गलास जितना ही पानी डालना है जादा नहीं कुकर का ढकन देते हो इसे हमें तीन से चार विसल यानी की तीन से चार से टियान तक पका लेना है जैसे ही पक जाए पुरा प्रेशर खतम हो जाए उसके बाद ही ढकन को खोले और देखिए दूनों चीज़े अच्छे से पक गई है फिर से गैस को ओन करके कड़ाई रख देंगे और इस पर मैं डाल लिए एक चमश भर के तील अब वो देखिए तेल जो है जादा गरम नहीं होना चाहिए तुरंती इसके अंदर आपको गरम मसाला लाल मिश पाउडर धनिया पाउडर और हल्दी पाउडर यह सारे मसाले अप अपने स्वात के अनुसार डाले और तेल के अंदर इसे बून ले गरम तेल में डालेंगे तो सूखे मसाले तो वो जल सकते हैं इसलिए ठंडे तेल में आपको मसाले डाल दे और धीमी आज पर ही बूनना है फिर जो हमने यह प्यास टमाटर यह सब पीस के रखा था वो डाल दे और इसे एक से दो मिनिट तेक लगबग बूने उसके बाद स्वात के अनुसार नमक डाल कर इसे और अ में खुलाई पकाना है तकरीबल 5-6 मिनिट के लिए बीच बीच में मिक्स करते रहेगा और पकाते रहेगा सबजी बहुत ही आसान है और इमली आप चाहें तो स्किप कर सकते मतलब नहीं डाले कोई बात नहीं पर इमली से सच बतारी स्वात बहुत ही अच्छा आता है तो कीजेगा थोड़े से धनिया के पती वे मैंने डाल दिये 5-6 मिनिट हो गया है और ये सूखे मतर की सबजी बन करता है डर्मा गरम है आप इसे रोटी के साथ ले सकते है पराठो के साथ राइस या फिर खिचुडी के साथ बहुत ही टेस्टी है और हेल्दी है तो ट्राइ की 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 कैसी है